हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागात है आपका अपने यूटुब चांग इस्टाड़ेवे सुजीत में तो दोस्तो आज में क्लास टूगलत के रिक्स का महत्यपूर्स अब्जेक्टिव कोसंस के बारे में डिसक्स करने वाले हैं जो मारे बोर्ड एक्जाम के लिए अत्त तो त्यारी कर लेते हैं तो आपसे जो है सब्जेक्टिव कोसंस के यह हमसे यकीन से ले लिजिए कि आपसे अब एक भी प्रशनतर अब छूटने वाले नहीं हैं तो चले दूस्तों इस सेशन को अगाज करते हैं और देखते हैं बारी-बारी से प्रशने को और यहां पर फ परति रोध को हि प्रेणरिक परतिःघाद काते हैं और इसका सब्दिगार होता है और लोग असैनी से समझ सकते हैं पर्तिवर्तिधारा परिपत में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके पर्तिरोधों को प्रेंडिक पर्तिघाद कोते हैं इसका जो मात रखोता है ओम होता है याद रखेगा अगर आप टॉपर्स इसके अगर प्लेलिस्ट नहीं देखे होंगे तो उससे आप देख लिएग लिए जो है लास्ट पार्ट अज टॉपर्स इसका होने वाला है तो आप सीधा से ऑन तक जोड़ देखने का प्रयास केज़ेगा और यहां पर परसनी की परकास वर्स क्या होता है इसका पीडियुप है हम टेलीग्राम ग्रूप में जॉइन होते हैं तो इसका पीडियुप करता है एक हजाँ से भागादाही मीटर होगा फेस्सेता है कि और ना ही इस्चाаяं गार्वेस क्या होता है तो आवेस को मासाइस याद कर सकते हैं कि हम जानते हैं कि आत्कहेस को उथप्ण कर सकते हैं यहां पर कास की वर्तान से आप क्या समझते यह प्रशन तर देखते हैं आपका एंसर भी आप लोग सोच रहे होंगे कि यह सबसे पहले हम को यादी हैं तो हम दे रहें ठीक है तो यह प्रशनतर लगवग हर साल पूछ लिए जाता है कि परकास की वर्तन से आप क्या समझते हैं तो जब परकास की रन किसी तिक्ष्ण किनारों से होकर गुजरता है तो वह आंसिक रूप से मूर जाता है तो इस घटना को ही परकास का भी वर्तन काते हैं आपको एक बार में भी याद हो गया हो गया है जो जब परकास की किरन किसी तिक्ष्ण किनारों से होकर गुजरता है तो वह आंसिक रूप से मूर जाता है तो इस घटना को ही परकास का भी वर्तन काते हैं दोस करके जो है प्लेलिस्ट बना दिया गया है उसके आप लोग जो है संपूर्ण सब्जिक्ट का जो है आप वीडियो देख सकते हैं आसानी से चलिए नेक्षण प्रस्टों कभर करते हैं और यहां पे प्रस्ट नहीं कि जब कुंडलिया पास-पास होती है तो पहली कुंडली मे धारा परिवर्तन के कारण दूसरी कुंडली में बिदुत्वाहक बल उत्पन हो जाती है तो इस घाटना को ही अन्यने प्रियाण कहते हैं अगर आप एक बार में याद करना साथ चाहते हैं तो अभी याद कर ले सकते हैं कि जब कुंडलिया पास-पास होती है तो पहली कु कुंडलिया है और दोन जो कुंडली है वह पास-पास है तो पहली कुंडली में अगर धारा परिवर्तन करते हैं तो दूसरी कुंडली में बिदुत्वाहक बल उत्पन हो जाता है तो इस घाटना को ही अन्यने प्रियाण के नाम से जाते हैं तो यहाँ पर हम लोग याद कर कुझस करें तो अभी ही याद कर लेंगे कि जब कुंडलीया पास-पास होती है तो पहली कुंडली में धारा परिवर्तन के कारण दूसरी कुंडली में बिदुत्वाहक बल उत्पन हो जाती है तो इस घाटना को ही अन्यने प्रियार कहते हैं उमीद करते हैं आप सभी को ज एक बाटा टू सी भी स्कॉर होते हैं इतना ही यह दूर नमबर के लिए सभी परस्ट नोतर ठीक है तो यह इतना लिग देते हैं तो आपका दो अंक्य मिल जाए क्योंकि इसका सूत्री ही पूछ लिया गया था बोडिग्या में और यहां पर प्रस्ट के उचाई ट्रांसफर् का उपयोग करते हैं उपयोग ही पूछा गया था तो यहां पर देखे कि कारवन परतिरोध के कलर कोड़ से आप क्या समझते हैं यही प्रस्ट नतर हर सल पूछ लिया जाता है कि कारवन परतिरोध के कलर कोड़ किया होता है तो इलेक्ट्रोनी परतिरोध के उच्छ परिसर वाले बिधुत पर्तिरोधों का उप्योग किया जाता है जिसे कार्बन पर्तिरोध का कलर कोड करते हैं जैसे लाला रंग का कलर कोड होजेगा दो और हारा रंग का कलर कोड होजेगा पांच और जदी से कमेंट कीजिए कि पीला रंग का कलर कोड किया होता है ठीक है पीला रं सीज का दोस्तों ठीक है तो अब जो है परतीक वीडियो को अगर नहीं देखें होंगे तो उसे आप बस आप रेडी कॉल दीजेगा दोस्तों इसे बाहर अब एक भी परसंटर नहीं छुटेगा दोस्तों यह हम हंडे परसंट गरांटी के साथ करते हैं अगर माली अगर नहीं आएगा दोस्तों इसे बस आप रेडी कर लिजेगा किसी तरह से बहले कुछ भी ओर टाइम तो कम ही है लेकिन आपको किसी तरह से रेडी कर लेना है ठीक है आए दोस्तों नेक्ष्णा प्रसंटों कवर करते हैं और यहां पर प्रसंट है कि प्रतिचुमक्य प्रति जो है रिनात्मक होती है और यहां किसी चुम्बकिये पदार्थ की छषर को चुम्बक के द्रूव एनेस निके नर्थ द्रूव और साउथ के मध्या रखा जाता है तो यहां अपने गूर के कारण सोता चुम्बक के छेत्र के लंबत अस्थापिद हो जाता है जो मा पदार्थ की छषर को चुम्बक के द्रूव एनेस नर्थ और साउथ के मध्या रखा जाता है तो यहां अपने गूर के कारण सोता चुम्बक के छेत्र के लंबत अस्थापिद हो जाता है बहुत ही आसानी से आप समझ सकते हैं और हम लोगों से प्रस्ट पूछ लिया जात दोस्तों बहुत ही आसाई से हम लोग लिख सकते हैं दोस्तों देखे आवर्धान में क्या होता है इसका जो मान होता है माइनस इंफिनिटिव से प्लस इंफिनिटिव के बीच हो सकता है और इसका जो मान होता है या बिमाहीन होता है और इसका जो आवर्धान का भी जो है य जो है और यहां पर प्रशना था की फिलेमिंग के बाएं हाथ का नियम लिखे ये परषनतर बहुती भीए परषनतर दूस्तो ये भी परषनतर लगबग हर सल आज पूछ लिये जा रहे हैं तो बहुती महत्पूर है कि फिलेमिंग ने अपने बाएं हाथ की तीन अंगुठा तरजनी तथा मध्यमा को प्रसपर लंबध फेला कर यह बात आया कि तरजनी चुंबक्ये चित्र मध्यमा जो है धारा की दीशा अंग्ठा जो है धरवाही चलग पर लगे बल की दीशा को ब्यक्त करता है यहां पर हम लोग चीतर अगर बनाना चाहते तो यहां पर चीतर हम लोग बना सकते हैं वैसे नहीं भी ब जाएगा दोंग के दोंग तो हम लोग असाइस से कह सकता है फिलेमिंग ने अपने बाएं हाथ की तीन अंगुलियों अंगुठा तरजनी तथा मध्यमा को प्रसपल लंबध फैलाकर यह बात आया कि तरजनी जो है चुंबके छेत्रे मध्यमा धारा के दीशा तथा अंग् रेक्टिस कर लेजिएगा मेरे लिए सब कुछ आप ही है दोस्तों तो आप अपने सांद जो बनाए रखेगा और वीडियो को अधिक सदिक शेयर करें बस आप टोपर्स इसको अच्छे से दोस्तों रेडी कर लिजिएगा और कुछ पढ़े या नहीं पढ़े बस टोपर्स जिसकी चलकता चालक और चालकों के बीच होता है और चालक आलाता है बहुत यह साइंस से समझ सकते हैं और यहां पर पूछ लिए जाता है कि बोर के अस्थाई का अक्छा से आप क्या समझते हैं तो बोर के अस्थाई का अक्छा से हम लोग यहीं समझते हैं यहां पर जाने कि लिए बगार भीकी रन उस्वाजित किये मात्र कुछ कच्छाव में परिकर्मा कर सकते हैं इन्हें बोर्ग ने इस्तिर कच्छाए कहा और ये कच्छाए कुछ के कच्छाए केंद्रक से कुछ दूर्या पर ही नीशीत रहते हैं और यहां परसने के विदुचुम्बा किये क्या है तो हम लगाता हैं समझते समझ सकते हैं कि जिन तरंगों के संचाने के लिए किसी माध्यम की आउसकता नहीं होती है तो विदुचुम्बा के तरंग कहलाता है अगर याद करने की कोशिस करें तो अभी याद कर सकते हैं कि जिन तरंगों के संचाने के लिए किसी माध धान पर एक्षार आवेस पर लगने वाले बॉल को ही बिदुच्छेत्र की तिवर्ता कहते हैं और इसे बेक्टर E से सुचित करते हैं तो असाइश से याद कर सकते हैं कि एकांग धान पर एक्षार आवेस पर लगने वाले बॉल को ही बिदुच्छेत्र की तिवर्ता कहते है भीक्टर ये से सुचित करते हैं अब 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 जेक्टिव के लिए परशने करते हैं और यहां पर प्रसना हम लोग सब पूछ लिया जाता कि करांती कोन और परतनां के बीद यह समंद्ध अस्थापीत करें तो यह प्रसनतर हम लोग पहले देख चुके थे लेकिन इसमें हम लोग प्रेक्टिस कर लेंगे ठीक है तो माना कि दो माधिम हावा तथा कांच है जिसक प्रकार से चित्र बनाएगे उस प्रकार से आप लोग जो है बना लीजेगा दस्तों ठीक है और इस देनल के नियमान उसाथ जो मिव नट अपन आई और मिव आई अपन साइन नबे डिग्री तो क्यूंकि यहां पर ठीटा कमांद दिया गे 90 डिग्री तो 90 डिग्री मिवन हो जगा और वान अपन साइन आई सी यहां पर लिख सकते हैं या आई भी लिख सकते हैं ठीक है इस परकार से जो है हम लोग सीध कर चुके थे कर चुके हैं दोस्तों तो इस परकार से हम लोग को दो आँख मिलेगा यहां पर हम लोग असाइन से समझ सकते हैं और यहा अस्थान पर प्रिथिवी के चुम्बकिये च्छित्र का परिणाम और दीसा का पूर्ण ग्यान जीन रास्यों से पराप्त किया जाता है या होती है तो उसे उस अस्थान पर प्रिथिवी के चुम्बकिये च्छित्र का परिणाम और दीसा का पूर्ण ग्यान जीन रास्यों स प्राप्थ होता है तो उसे उसे अस्थान पर प्रिथिवी के चुम्बा के चुम्बा के तत्व करते हैं टॉपर्स के परती एक वीडियो को देख लिएगा टॉपर्सी 2023 करके जो है प्लेलिस्ट बना दिया गया है उसके आप लोग जो है सब्पूर्ण सब्जेक्टिव अब प्रसंदर आप चुटने वाले नहीं है बस आप उसको बस रेडी कर लिजीगा वहले आप कुछ और पढ़ें ना पढ़ें बस उसे आप रेडी कर लिजीगा किसी तरह से दोस्तों आपसे एक भी प्रसंदर चुटने वाले नहीं है इसका जो पीडिएफ है हम टेलिग्राम कि मेरे लिए आप यहीं सब कुछ है दोस्तों आप सेयर करते हैं तो ही इसचानल यह बढ़ता है नहीं तो हम जो है कुछ नहीं है बस हम पढ़ाने की कुछिस करते हैं अच्छे तरीके से ताकि आपको आचा रिजल्ड दे पाएं दोस्तों ठीक है बस आप अच्छे से पढ़ लेंज का नियम कहते हैं माली ये इसको अगर समझा जाए तो बहुत ही असायन समझ सकते माली जे दोस्त दोस्त है और एक दोस्त जो है आपको अगर manufactured करता है और आप जो है इसी को ही करने लगते हैं कि क्यों हमारे मादध किये जब पलकी दिशा इस परकार होती है कि यह उन्ही करनों का बिरोध करती है जिन करनों से यह उत्पन होती है लेंस का नियमता लाते हैं तो उमीद करते हैं यह प्रसदोतर आपको सही से समझ में आगया होगा और आप जो है अच्छे से याद भी कर लिया होंगे अगर दोस्तों पीडियेफ हैं हम टेलीकराम गुरूप में जोएं होते हैं तो हम भेज देगा वहां से आप जो है पीडियेफ डावलोड कर सकेंगे टेलीकराम गूरूप से जरूर ही जो जायए हो जाए गए दोस्तों क्योंकि यहां पछे आपको पीडियाफ मिल देगा उमीद करते हैं को अच्छी लेगी होगी लागी होगी तो लाइक जोड़ कीजिए दूस्तों और चानल पर नहीं जोड़ हो तो जोड़ी सब्सक्राइब करें लास्ट में जोड़ी कमेंट कीजिए कि यह सब्सक्राइब को कैसे लगा तो जय हिंद